अलो गाइस असलाम आलेकम आज में दे रेसिपी किचन में मैं आज आपके निये लखना होगे गलाउटी कबाब के रेसिपी लेकर आई हूं को पृबत कनी अहुं आदे किलो अचह से यो कीमा बीफ का बड़ेकर करया ली अचह से यह आप अपने दो प्यास ब्राउन कर के इसके मैंने क्रेश का लिए कर सकते हैं यह केवड़ा वाटर है यह जितना लगेगा और यह दो टेबिल स्पून लेसन अधर का पेस्ट है और पचास गिराम की लगबक यह हमारे चने हैं इसका हमें पाउडर बनाना है एक पेस्ट् हाँ यह पाच हरी लाइची है और यह झाल लिए हैं और आज़र टीज्पून और चाहरी लाइची है और यह चार लूंग लिए है काली मिट्स एक बड़ी लाइची, एक दाल चीनी का बड़ा श्टिक लेना है, एक जाइफल का छोटा तुपड़ा, एक जावीतरी, एक तेज पत्था, और ये पत्थर पूले, ये खुश्बु का फिले कि स्टॉनी से बोलते हैं, ये फिलेवर के निये डाला जाता है, ये सब्सक्राइप, लाल मिट्स पौडर एक टी-सपून जाहते हैं, ये लाल पी पीपलि है, जो एक लाल मिट्स पाटार रहे, घाया इन सब का हमें बड़ी इलाची को खोल लेना है यह खुश्बू के लिए डाला जाता है बिलेक स्टोन जिससे पत्थर की फूल भी बोलते हैं यह सब चीजे यह पीपली एक लिए और यह मैंने आधी किलो कीमा लिया है अगर आप चाहें तो इसको मटर में भी बना सकते हैं यह भूने चाने डाने 50 गला और आप अपने अंदाज से आपको जितना लेना हो आप उसकी कॉंड़ी तो के हिसाब से आप जो हैं ले सकते हैं और इसका मसाला ओए मैंने नारियल का बुलादा लिया था इससे यह कबाब बहुत सॉफ्ट होते हैं यह बहुत जादा अच्छे होते हैं अगर आप इसमें गोर्ष्ट में एक पपीते का कचे पेस्ट का मिला सकते हैं बना कर इसको हमें सूखा ग्राइंट करना है पीस में पामी नहीं डालना है अभी देखिए हमने मसाला पीस लिया है सूखा अगर अगर आपके पास कच्छा पापीता है तो आप इसमें थोड़ा सा भी मिला सकते हैं यह हमने एक नवादर टीस्पून हमने केवडा हाटर लिया है अब इसको हमें अच्छे से मिक्स करना है नहीं जाती है बिल्कुल है बहुत ही जाती है अगर आपके पास ज्यादा वक्त है तो आप इसको लगा के भी लख सकते हैं इसका भोती ज़्यादर पाइस बहुत जादा अच्छा टेस्ट आता है यह लखनाओ के बहुत ही जादा मशूर गलावटी कवाब होगते हैं देखिए हमने सारे मसाले मिक्स कर दिये और आप हम बनाब 20 मिनट के लिए रखोगी फिर उसके बाद मैं आपको इसके कवाब बना कर जिखा रहें जो आपको इसके कवाब बना कर दिखा रहें अगर आप चाहें तो इसको गी में भी बना सकते हैं कि देखिए हमारे 20 मिनट हो चुके हैं अब हम आपको इसके कवाब बना रहें हमकर का पानी का अहत लगाते हैं जाहिए और गोल गोल बना जाहिए और यह मैं बना दी हों इसके कवाब बना देखिए आप इसको परागी के साथ रोटी के साथ औरी के साथ भी चाहिए आप इसको बितनी बेर रखे में इसको गलावत के लिए और इसमें जो कि हमने नार्यक दाना है इसके भी यह सॉप कर दाते हैं और यह खुझबु दाव और फ्लेवर फुन होते हैं इसके अंड़ इस नीए ही खुझबु का मसाला जाता है और यह गुलाब की पंग्रिया जाती है इससे को बहर जादा इसका प्रेश आजाता है अब यह हमारे सारे गोल्डन ब्राउन होते जा रहे हैं हमें सिजीनी देखिए गाइस इस स्टेज पर हमारे लखनाओ के गलावटी कबाब कबाब बनके तयार है बहुत ही जादा टेस्टी डिलिशन और यम्मी है इसको मैंने हरी चटनी दही के जात दनी के साथ और यह प्यास के लच्चो लामन के साथ सब्किया है राइस आप अपने किचन मे मेरी इस रेसीपी से जरूर ट्रै करना और मेरे चैनल को लाइक करें कमंड करें अच्छा सा और अपने दोस्तों में मिलने वालों में शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ठैंकि यू